डॉक्टर साहब, ये जो Vaccine है ये किस टेक्नोलॉजी या किस जीन के आधार पे बना है और जो वर्तमान में Vaccine बना है वो थोड़ा आप बताइए। फिर
सबसे पहले तो क्या है कि Vaccine को बनाने की कितनी टेक्नोलॉजी इस समय पर इन Vaccine के लिए यूज की है, तो मैं इनको क्लासिफाई कर सकता हूँ तीन टेक्नोलॉजी के अंदर कि एक जो Vaccine का प्रकार है जिसके के अंदर हम जो है वो इनएक्टिव वायरस का यूज कर रहे हैं, ठीक है ना। दूसरा प्रकार का जो Vaccine है जिसके के अंदर हम है क्या है वीक वायरस का यूज कर रहे हैं, जो कमजोर वायरस है। और तीसरा जो प्रकार है वो है एमआरएनए Vaccine. ओके, तो इस तरीके से जितने भी Vaccine कोरोना से संबंधित इस समय पर आ, काम में लाए जा रहे हैं उनको हम तीन क्लास में बांट सकते हैं। नंबर एक इनएक्टिव वायरस, नंबर दो वीक वायरस और नंबर थ्री एमआरएनए वायरस। अब जो Vaccine जिनका के हम लोगों के साथ में इस समय पे संबंध है इंडिया में है क्या है, तो जिसमें के आपका कोवैक्सिन है, तो जो कोवैक्सिन है वो है हमारा जो है इनएक्टिव वायरस। ओके, तो जब हम इनएक्टिव वायरस कह रहे हैं इसका मतलब है कि ये वही वायरस है जो हमको इन्फेक्शन दे रहा है, यानी कि ये कोरोना सार्स कोव टू वायरस है। इस वायरस को क्या किया है कि हमने इसको इनएक्टिव किया है। इनएक्टिव कैसे किया है कि या तो हीट से किया है, या केमिकल ट्रीट करके किया है, या फिर रेडिएशन करके किया है। These are the three ways that you can inactive the inactivate the virus. अब इस वायरस को एक फॉर्मुलेशन में लेकर के this is what is going to be injected in each arm of the patient. तो ये एक तरीके का Vaccine हो गया। दूसरा जो Vaccine है जैसे कि कोविशील्ड है, ये जो Vaccine है इसका जो प्रकार है ये है आपका वीक वायरस। अब वीक वायरस से क्या मतलब है यहाँ पर कि वीक वायरस से मतलब है कि एक ऐसा वायरस उन्होंने लिया एक वेक्टर के रूप में जो कि बहुत ज्यादा हानिकारक नहीं है। उस वायरस को बोला जाएगा यहाँ पर एडेनो वायरस। तो जो एडेनो वायरस वो वायरस है जिससे कि हमको अलग तरीके के जुकाम वगैरह होते हैं, लेकिन ये लीथल नहीं होता है, उसकी पैथोजेनेसिटी उतनी ज़्यादा नहीं होती है कि ये हमको परेशान कर सके, ठीक है ना। तो ये जो एडेनो वायरस को हमने लिया और एडेनो वायरस के ऊपर इसको हमने डेकोरेट कर दिया कोरोना वायरस की प्रोटीन, जो कि स्पाइक प्रोटीन बोलते हैं। तो स्पाइक प्रोटीन को हमने प्रोटीन इसके ऊपर हमने चिपका दिए एक तरीके से, और उसके बाद में इस फॉर्मुलेशन को लेकर के हमने पेशेंट में इंजेक्ट कर दिया, ठीक है। तीसरा जो बात, तीसरा प्रकार जो है वो है एमआरएनए वायरस, एमआरएनए टेक्नोलॉजी। तो एमआरएनए में जैसे कि मॉडर्ना है, या फाइजर है, तो उन्होंने क्या किया है कि जो आपका जो एमआरएनए जो है, तो एमआरएनए क्या है, एमआरएनए को बोलते हैं मैसेंजर आरएनए, या हम इसको ऐसे समझ लेते हैं कि ये डीएनए है, डीएनए जो है वो हमारा मास्टर रेगुलेटर है, इसके पास सारा इंफॉर्मेशन है, और जो एमआरएनए है वो एक लिमिटेड इंफॉर्मेशन है जो कि एक कॉपी है कि डीएनए ने एक कॉपी बनाई एमआरएनए को, ये मैसेज टाइप कर दिया और ये जो मैसेज चला गया हमारा प्रोटीन बनाने की मशीनरी में, जिसको कि हम राइबोसोम्स बोलते हैं, राइबोसोम राइबोसोम मशीनरी बोलते हैं, वहाँ जाकर के ये प्रोटीन बनाता है। तो जनरली वायरस क्या करता है कि वायरस अपना एमआरएनए लेकर के आता है हमारे अंदर, अपना आरएनए लेकर के आता है और वो अपना ऑर्डर देना शुरू कर देता है हमारी प्रोटीन बनाने वाली फैक्ट्री को, और अपने मतलब की प्रोटीन बनाना शुरू कर देता है। और इस केस में हमने जो एमआरएनए वैक्सीन में क्या किया कि हमने जो केवल एमआरएनए वाला जो पोर्शन है वायरस का, उतना वो पोर्शन लिया, उसको हमने पैक किया नैनो पार्टिकल के अंदर और उसको हमने जो है क्या है बॉडी में इंजेक्ट कर दिया। तो इस प्रकार से जो एमआरएनए है वो हमारे स्पाइक प्रोटीन बनाएगा बॉडी के अंदर आकर के और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को वो अलर्ट कर देगा, जिससे कि हमारा बॉडी जो है वो एंटीबॉडीज बनाना शुरू कर देगा उस प्रोटीन के against, and that's how we will get the immunity.
ये जो वैक्सीन है वो कोविशील्ड है या कोवैक्सीन है या स्पुतनिक भी है अभी जो इंडिया में आई है, और भी दो वैक्सीन उन्होंने जॉनसन एंड जॉनसन को भी दिया है, जैसे पाँच वैक्सीन अभी इंडिया में लागू हो गया है। क्या ये कारगर हैं एक्चुअली में? और जो बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं, शुरू में लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे थे, वो भ्रांतियाँ कहाँ तक सही हैं? और ये कब कब लगवाना पड़ेगा? हर छह महीने में लगवाना पड़ेगा या एक बार लगवा लिए तो लाइफ टाइम हम फ्री हो गए, क्या ये छह महीने बाद दोबारा लगवाना पड़ेगा? इस तरह के क्वेश्चंस हैं लोगों के दिमाग में वैक्सीन को लेके, तो इसके बारे में आप थोड़ा प्रकाश डालिए। और ये जो पाँचों वैक्सीन है इसमें से कौन अच्छा है, कौन लेना चाहिए, कौन को हम अवॉइड कर सकते हैं? बुरा तो कोई नहीं होगा, बट इंडिया के, इंडिया का जो हमारा बॉडी सिस्टम है उसके हिसाब से कौन सा अच्छा है?
देखिए, इस समय पे जितने भी वैक्सीन हैं, मतलब ये तो वेट नहीं करना है कि कौन सा वैक्सीन लगवाना है, जो भी वैक्सीन इस समय पर अवेलेबल है वो वैक्सीन हमको लगवा लेना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि वैक्सीन इसलिए ज़रूरी है कि वैक्सीन से क्या होगा कि आपका डिजीज का सीवियरिटी नहीं होगा।
नंबर एक बात है कि इन्फेक्शन नहीं होगा, ये एक बात है, लेकिन कुछ चांसेस हैं कि इन्फेक्शन दोबारा हो जाए। लेकिन यदि इन्फेक्शन दोबारा होता है तो आपकी डिजीज का सीवियरिटी नहीं होगी, आपको निमोनिया नहीं होगा, आपको हॉस्पिटल नहीं जाना पड़ेगा, डेथ नहीं होगी। तो कोई भी अभी तक मेरी नॉलेज में ऐसा कोई भी केस नहीं है कि जिस व्यक्ति को Vaccine लग गया हो उसके बाद में उसको हॉस्पिटलाइज होना पड़ रहा हो या ऐसे किसी पेशेंट की डेथ हुई हो। तो सबसे पहले हमको
नहीं, जब डॉक्टर साहब यहाँ मैं थोड़ा रोकूंगा, Vaccine लग गया हो तो कई बार क्या हो रहा है, सिंगल डोज के बाद लोग हॉस्पिटलाइज हो रहे हैं, तो जब आप बोलते हो Vaccine लग गया हो तो यानी कंप्लीट डोज होने के बाद, चौदह दिन का एंटीबॉडी डेवलप होने के बाद।
हाँ, दोनों दोनों ट्रू, दैट्स राइट यार। तो दोनों डोज लगने के बाद मतलब Vaccination हो गया, मतलब कंप्लीट मान लेते हैं हमें क्या है कि Vaccination होने के बाद में there are no cases where the patient need to get hospitalised और they will progress to the death, there are no cases like this, ठीक है ना। तो इसलिए इस समय पे ये इस तरीके के डिस्कशन में जाना कि कौन सा Vaccine लगवाना है नहीं लगवाना है, उस चक्कर में नहीं पड़ना है, Vaccine लगवा लेना है, तभी हम जो है क्या है इस इन्फेक्शन की चेन को तोड़ पाएंगे। और एक लाइटर नोट के ऊपर ये भी कह सकते हैं कि हमारे पास उतनी ज़्यादा चॉइसेस भी नहीं है। जैसे इंग्लिश में बोला जाता है बेगर्स कांट बी चूजर्स, तो right now we are the beggars. जो, जो मिल रही है Vaccine लगवा लेना है। लगवाने से क्या फायदा होगा कि आपको ये झंझट खत्म हो जाएगा कि आपको निमोनिया हो गया, हॉस्पिटलाइज होना पड़ रहा है, ऑक्सीजन लेवल कम जा रहा है, ऑक्सीजन सिलेंडर ढूंढ रहे हैं, और बाद में some people like a get to the to the to the worse condition that can be the death also. So we need to we need to do that.
एक चीज और जानना है, अभी स्पुतनिक Vaccine को इंडिया में परमिशन मिला है, तो अभी न्यूज आ रहा था कि उनका ट्रायल होना बाकी है, शायद ब्रिज ट्रायल की कोई बात कर रहे थे, तो बिना ट्रायल के स्पुतनिक Vaccine, ये ट्रायल क्यों जरूरी है? क्या इनका कोई ट्रायल पेंडिंग था क्या? या इंडिया में ब्रिज ट्रायल क्यों करा है? स्पुतनिक वी को लगाने से पहले ब्रिज ट्रायल क्यों करा रहा है?
देखो यहाँ पर मैं ब-, कुल मिलाकर के ब-, एक चीज़ बोलना चाहता हूँ कि जिस तरीके से हमने ये पूरा Vaccination के सिचुएशन को हैंडल किया इंडिया में, अ, वो मतलब एक बोलेंगे तो एक स्ट्रेटजिक पॉइंट ऑफ व्यू से प्रॉपरली किया नहीं है, अ, क्योंकि इंडिया को बहुत सारे Vaccines का ज़रूरत है। नंबर एक बात है क्या है, सबसे पहले जो है फाइजर ने अप्लाई किया था इंडिया के अंदर कि we want to come to India and we want to start the clinical trial also, but the government refused to do so. Okay, the drug regulators did not allow them to do that. Moderna ने तो कभी अप्लाई नहीं किया इंडिया के अंदर कि उनको इंडिया में मॉडर्ना का Vaccine लॉन्च करना है।
अभी जो है वो स्पुतनिक को हम लोगों ने अलाउ किया है, क्योंकि जैसे बोलते हैं ना कि मरता क्या ना करता, कि कोवैक्सीन पूरा Vaccine दे नहीं पा रहा है, कोविशील्ड का ऑलरेडी कुछ कुछ इशू चल रहा है, तो अभी क्या करें। तो स्पुतनिक Vaccine जो अगर मेरा सही अगर नॉलेज है तो Sputnik was the first vaccine that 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 got approval actually. सबसे पहले डेवलप होने वाला जो Vaccine था वो स्पुतनिक ही Vaccine था, बाकी सारे Vaccine इसके बाद में ही जो है क्या है वो अप्रूव हुए हैं या या डेवलप हुए हैं। तो स्पुतनिक Vaccine को यदि हम बाकी Vaccine के कंपैरिजन में देखते हैं तो I as a like a expert from the infectious point of view I can say that if I will get a choice I may go for the Sputnik vaccine. उसके दो रीजन हैं। नंबर एक रीजन क्या है कि जैसे मैंने बताया कि आपका जैसे कोविशील्ड का जैसे Vaccine है, जो एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड Vaccine है, वो Vaccine किसके बेस पर बना है? एडेनो वायरस के बेस के ऊपर, जैसा मैंने अभी बोला। तो एडेनो वायरस जो है वो दो तरीके के हैं। तो एडेनो वायरस होते तो कई तरीके के हैं, लेकिन इस Vaccine के संदर्भ में हम बात कर रहे हैं तो जो यूज किया जा रहा है कोविशील्ड के अंदर वो है एडेनो वायरस फाइव, ADV five, ठीक है ना। तो उसके ऊपर हम जो है क्या है उस Vaccine को लोड करके दे रहे हैं। लेकिन जो स्पुतनिक ने क्या काम किया है कि स्पुतनिक ने थोड़ा सा इंटेलिजेंटली काम किया, मैं बोलूंगा कि उसने दोनों डोज के लिए दो अलग-अलग जो है एडेनो वायरस लिए हैं, ADV twenty six और ADV five. तो एडेनो वायरस 26 जो है वो पहले डोज के साथ में देने वाले हैं, दूसरे डोज के अंदर वो ADV five देने वाले हैं। ऐसा उन्होंने क्यों किया? क्योंकि उन्होंने ये सो, ये सोचा, और ये होता है अक्सर करके कि आप क्या कर रहे हो कि आप एक एडेनो वायरस ले रहे हो, उसके ऊपर आप कोरोना का जो है प्रोटीन आप लगा रहे हो और उसको आप डिलीवर कर रहे हो। तो ये तो ठीक है कि कोरोना का जो प्रोटीन है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनेंगी बॉडी के अंदर है क्या है, लेकिन यदि ऐसा हुआ या कुछ केसेस में ऐसा हुआ कि हमारी बॉडी के इम्यूनिटी सिस्टम ने एंटीबॉडी उस एडेनो वायरस के अगेंस्ट बनाना शुरू कर दिया, तो क्या होगा कि then it will be a cross reactivity. You have a antibody in your body that is targeting the adenovirus also and it is targeting the coronavirus also. Okay, so there will be a dilemma. तो उन्होंने क्या किया कि हम इस काम को एक बार नहीं, अगर आप दो बार करोगे तो चांस ज्यादा है कि मैं वही डोज एडेनो वायरस की आपको दो बार दे रहा हूं तो बॉडी का रिएक्शन आ सकता है, यानी कि इम्यूनोजेनेसिटी हो सकती है, बॉडी एडेनो वायरस के अगेंस्ट एंटीबॉडी बना सकता है। तो इन लोगों ने क्या किया है स्पुतनिक के अंदर कि इन्होंने इसलिए वायरस को चेंज कर दिया। पहली बार में एक वायरस दिया, दूसरे डोज के साथ में दूसरा वायरस है, तो बॉडी को इतना टाइम ही नहीं है रिकॉग्निशन का और दोनों टाइम अलग अलग वायरस है, तो इम्यूनोजेनेसिटी होने के जो चांसेस हैं वो कम हो सकते हैं। So that's why I call that Sputnik vaccine seems to be logically designed and seems to be more safe. And another way to say it, that it has the maximum protection. It is give you the protection which is into the range of 92%. There is no other vaccine that can give that kind of a protection. Covaxin, Covishields are in the range of 60 to 70%. Still Covaxin data is not out.
Doctor साहब एक चीज और जानना है, जैसे कोरोना का Vaccine लोग लगवा रहे हैं, वो पहला Vaccine इंडिया में डबल डोज वाले Vaccine है, तो पहला डोज लगवाने के बाद दूसरे डोज के बीच जैसे सरकार ने बोला चार महीना, चार हफ्ता, छह हफ्ता, मैक्सिमम कितना गैप हो सकता है? दूसरा बात, बहुत से लोग एक Vaccine लगाने के बाद उनके दिमाग में आता है कि मैं तो इम्यून हो गया, हाफ इम्यून हो गया, तो एक Vaccine लगाने के बाद क्या कुछ इम्यूनिटी डेवलप होती है कि जब तक पूरा डोज कंप्लीट नहीं होता है तब तक नहीं होता? तो ये एक चीज जानना है कि Vaccine के दो डोज के बीच कितना गैप होना चाहिए। दूसरा कि ये पहला Vaccine कोविशील्ड हो गया और दूसरा गलती से किसी ने कोवैक्सीन लगा लिया, तो क्या वो Vaccination नहीं, रॉन्ग Vaccination हो जाएगा, हमको दोबारा Vaccination कराना पड़ेगा। तीसरा, किसी को कोरोना हो गया, कितने दिन के बाद वो Vaccination कराए? तो जो Vaccination का बेसिकली जो पीरियड के क्वेश्चंस हैं कि कब कब होना चाहिए, कितना गैप होना चाहिए, कोरोना होने के बाद कितने दिन बाद कराना चाहिए।
तो Vaccination के बीच में यानी कि वन शॉट और सेकंड शॉट के बीच का जो टाइम है, ठीक है ना, वो टाइम शुरू में जैसे रखा गया था, जैसे कोवैक्सीन के लिए शायद 28 डेज है, ठीक है ना, लेकिन कुछ Vaccine के लिए फोर वीक्स भी है, स्पुतनिक के लिए ये सिक्स वीक का टाइम है, सिक्स टू एट वीक का है क्या है। तो हर Vaccine का जो टाइम है दोनों शॉट्स के बीच में वो अलग है और इसको अभी भी आ, मतलब रिसर्च के पॉइंट ऑफ व्यू से जानने का कोशिश किया जा रहा है कि हमारा वन Vaccine के बाद में हमारा जो एंटीबॉडी डेवलप हुआ है वो कितना डेवलप हुआ है, थर्टी परसेंट हुआ है, फोर्टी परसेंट हुआ है, सेवेंटी परसेंट हुआ है, और वो जो हमारा जो एंटीबॉडी डेवलप हुआ है ये फॉल ना कर जाए या, या ये कब फॉल करना शुरू करेगा उसके पहले सेकंड शॉट आ जाना चाहिए as a booster for that. तो इसको अभी भी पूरा सिस्टम लर्न करने का कोशिश कर रहा है कि इसका राइट टाइमिंग क्या होना चाहिए। तो इस समय पर जो कंपनियां जो कि इनका मार्केट कर रही हैं, जो कि मैन्युफैक्चरर हैं इन Vaccine का, They have the best answer और those answers are कि हमको जनरली जो टाइम पीरियड दिया गया है कि 28 डेज का टाइम है कोवैक्सीन के अंदर, कोविशील्ड के अंदर जो टाइम है वो फोर वीक के अंदर ले गए हैं, जिसको कि सिक्स वीक भी अभी बोला जा रहा है। स्पुतनिक का सिक्स टू एट वीक है। We should follow this. जब और ज़्यादा डेटा जब हमारे पास में आएगा तो इसको जो है क्या है हम लोग कहीं पर एक जगह में सेटल कर पाएंगे जो है। अच्छा, दूसरा इसी में आपने पूछा कि एक Vaccine ये ले लिया, दूसरा Vaccine कोई और ले लिया, तो मतलब whatever the knowledge I have in the virology, I can say it is not going to change anything. A person who has taken the Covishield, they can go for the Covaxin. और अगर किसी को कोवैक्सीन लगा है तो वो लोग जो है क्या है वो कोविशील्ड भी ले सकते हैं। There is no problem in that. Whether the government or ICMR will allow to do that, that's a different story as per their guideline. But as a patient, मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ घबराने जैसी कोई बात है।
एक बड़ा सवाल आ रहा है कि लोग ऐसा बोल रहे हैं कि Vaccine लगाने के बाद भी मुझे कोरोना हो गया। बहुत सारा न्यूज आ रहा है कि Vaccine इन्होंने लगाया, इनको कोरोना हो गया, तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो Vaccine लगाने के बाद भी कोरोना क्यों हो रहा है? क्या Vaccine प्रभावी है कि या डबल जो उस पर जो दूसरा स्ट्रेन आया है डबल म्यूटेंट वाला, इस पे प्रभावी है, या हमने जो ये Vaccine लगा लिया और फ्यूचर में कोई नया तरीके का कोरोना ट्रिपल म्यूटेंट वाला आ गया तो ये Vaccine प्रभावी होगा? ये Vaccine जो हमने आज लगवाया है, सपोज करिए आज अप्रैल महीने में लगाया है, क्या मुझे नवंबर में दोबारा Vaccine लगवाना पड़ेगा कोरोना का, और कब तक हम इस तरह से लगाने पड़ेंगे?
हाँ, देखो, जिन लोगों को Vaccination हो गया है, ठीक है ना, चाहे फर्स्ट डोज हो गया हो या सेकंड डोज हो गया हो, तो ऐसे बहुत सारे केसेज हैं जिनमें कि उन लोगों को कोरोना हो रहा है। वो कोरोना एक तो Vaccine इंड्यूस्ड भी हो सकता है, क्योंकि अल्टीमेटली हम लोगों ने एक वीकर फॉर्म ऑफ वायरस तो उसको दिया ही है, ठीक है ना। लेकिन ऐसे जो भी केसेज हैं वो माइल्ड एसिम्टोमेटिक केसेज रहेंगे, या बहुत होगा तो माइल्ड और मॉडरेट के बीच में रहेगा। They will never become severe, they will never get to the hospital, ठीक है ना। There may not be other consequences also, ठीक है ना। तो ये जो भी केसेस जो हो रहे हैं ये नए स्ट्रेन की वजह से भी हो सकते हैं, we can not rule out them. और हम लोगों को हो सकता है कि अपने जो Vaccine हैं इनको अपडेटेड करना पड़ेगा, जैसे कि इन्फ्लुएंजा ए, इन्फ्लुएंजा बी के जो Vaccine है वो हर साल उनको अपडेट करना पड़ता है। उसी तरीके से हो सकता है कि इतने ज़्यादा अगर म्यूटेंट आते जाएंगे तो ये कहना बहुत मुश्किल है कि जो Vaccination हमारा हुआ है वो Vaccination हमको मतलब इसका प्रोटेक्शन देगा। कुल मिला के बात क्या है कि हम ये Vaccination देने के बाद में अपने सिस्टम को ट्रेन कर रहे हैं कि अगर ऐसी स्थिति पैदा हो तो हमारा जो, हमारी जो इम्यूनिटी सेल्स हैं उनको क्या करना है, कितना जल्दी वो इस सिचुएशन को भांप सकती हैं, रिकॉग्नाइज कर सकती हैं, एक्ट कर सकती हैं। तो ये क्या है कि एक ये इम्यून सिस्टम के लिए एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो कि हमने शुरू किया हुआ है by giving them the vaccination. तो कभी कोई नया वायरस भी आता है, कोई नया म्यूटेंट भी आता है, तो still we will be prepared to fight, okay, and we can reduce the chances to progress any disease from mild to moderate और moderate to severe, especially into the high risk category patients.